ओम सिरी गनी साय नमदूस्तो एश्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 नवंबर शुक्रवार के रासी फलके बारे में कि यह दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीरी आप लोगोसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तों इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तों साति सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आपको आज सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों साति सात आज आपको आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारातमक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारे छित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का समय आर्थिक दरश्टी कोंड से आपके लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आपको इनया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तों साति सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं अज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच यंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यता विवाद में फस सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों क भी किसी प्रकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती हैं इसलिए दोस्तों तैयार हो जाईए और संभवनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय हैं इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जि आवशकता पढ़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिससे सारारिक तथा मानसिक रूप से आज आप ऐस्वस्त का अनुबव कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकालें और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की वरद्दी हो सकती है लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरूत है तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाईत है तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रेतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती है तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शानती, सदबाव, रोमांस आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारेच छित्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शैकरिमियों का आज आपको भरपूर शैयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कार्रे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और बिजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे या दोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा दहनल लाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जया दोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साथी साथ विध्यारतियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी स्वास्त में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दोरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानियां रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद ग्यारा छोटे आकार के नारियल लेकर एक पीले कपड़े में बांध कर अपने घर के किचन के पूर्व इस्थान के कोने में करेंगी या दोस्तो आप इस उपाई को वश्य करें आपको वश्य ही लाभ प्राप्त होगा दोस्तो मालक्षमी का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंस बोक्स में जैमालक्षमी अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद